बूर्णिंग स्टूडेंट्स, आजे आपने सीखी सू, यूनिट वाल, टर्मिनोलोजी ओफ एकाउंटेंग, खिसाभी पदिती ना पाली बासिक सब्दू, आगर वदिती पहला जो तम्हें अमरी यूट्यूब चैनल हजूसुदी सब्सक्राइब ना करी होए, तो त्याने सब्सक्राइब करो, आने बेल आइकन दबाओ, कि जेथी तमने अमरी लेटेस्ट वीडियोज, आने अपडेट्स मरता रहे से, जो तमने आप टॉपिक दी सम्बंदित, कोई डाउर्स होए, तो नीचे कमेंट बाक्स मा, कमेंट करी हमने जनावो, अमें तमारा डाउर्स कि विद्ध्यार्दी मित्रू, वीडियो ने आखु जो जो, मैं टर्मिनलोजी ओफ एकाउंटिंग, हिसाबी बधितीना पारिभासिक सब्दों ने चोपड़ी करता, वधरे समझन पड़े, ए योग्ये करवानों प्रियास करियो छे, अने जो तमें आखु वीडियो जो शो, तो तमने वधरे सारी रिते आप पारिभासिक सब्दों खबर बड़े, हवें आगर चालू गरी, स्टुडेंट्स, लेट्स स्टार्ट टार्मिनलोजी ओफ एकाउंटिंग, हिसाबी बधितीना पारिभासिक सब्दों, सिक्षन जुदा-जुदा शेत्रों मा मिरवा मा छे, कोई एंजीनियर बने छे, कोई डॉक्टर बने छे, कोई सिक्षक बने छे, कोई खेलाडी बने छे, दरेक व्यक्ती पोताना पसंद्गीना क्षेत्र मां सिक्षन ले छे, सिक्षन नी दरेक साखानी पोतानी परिभासा इटले के पोताना क्षेत्र ने अनुरूप सब्द भंडोड होए छे, दरेक शेत्र मा पोताना विशिष्ट सब्दों नो प्योग करवा मा आवे छे अने ते विशिष्ट सब्दों के परिभासिक सब्दों के टर्मिनोलोजी जे ते विशेनी ओडग अने समझूती आपे छे हिसाबी पधिती ना पण पोताना विशिष्ट सब्दों छे अने तेमनों विशिष्ट अने सपर्स्ट अर्थ समझावे छे हिसाबी पधिती ना किटलाक मेहतुन ना पारिभासिक सब्दों टर्मिनोलोजी नीचे प्रमाने छे फर्स्ट पॉइंट धंदा की ये वेवार धंदा की ये वेवार एटले बेके वधु वेक्तियों वच्चे धंदा माटेनी वस्तु के सेवानी रोकड मा अथवा अने साख पर फिर बदली साख पर फिर बदली एटले के उधार फिर बदली धन्दाकीए वेहवार एकले धन्दानू कुरूते धन्दाकीए वेहवार हमेशा आर्थिक वेहवार होये छे आर्थिक वेहवार इल्लेके जेमा नाणानी फेर बदल थती होय आपणे एक वेक्तीने रुकडा आपता होई अने एना बदलामा सेवा अथवा वस्तु खरी दिये आर्थिक वेवार इटले जेनु नाणामा मुल्ले मापी सकाई रुकड वेवार नाणा सो रूपे थाये छे जिस पस्ट रिते नाणा कीये मुल्ले धर्चावे छे उधार वेवार ना नाणा भुविस्से मां मणवाना छे पन त्यानु नाणा कीये मुल्ले वर्थमान मां नक्की थाये छे रोकड धंदा की वेवार ने समझीए दाखला दरीके रुपिया 10 हजार ना मालनू केतन ने रोकड मा वेचान कर्यू तो आ धंदानू कुर्ते चे उधार धंदा किये वेवार ने समझिये तो दाखला दरी के रोपिया 10,000 मालनू केतन ने 15 दिवसमा नाना चुकवानी सर्ते उधार एटले के साक पर वेचान कर्यू सेकेंड पॉइंट बनाव बनाव ए घटनाना सोरूपे उडखवा मावे छे बनाव एटले वेवार माथी उध्भवेल परिस्तिती अथ्वा परिनाम दाखला दरी के केतन ने वेचेल माल रुपिया 7,000 मा खरीदवा मा आव्यो अने गाडी भाडाना रुपिया 1,000 चुकव्या तो वेचान 10,000 रुपिया नू कर्वा मा वेल छे खरीदी 7,000 अने गाडी भाडाना 1,000 एले 8,000 थाये छे 10,000 मा थी 8,000 बाद करिये तो 2,000 नफों मड़े छे अने जे 2,000 छे एप परिनाम छे अने तेथी ते घटना एटले के बनाव छे थर्ड पॉइंट मूडी धन्दाना मालिक द्वारा धन्दो सरू करवा माटे जे रोकान करवा मा आवे छे तेने मूडी केवा मा आवे छे रोकान एटले के रोकाड स्वरूपे के अन्ने कोई मिलकत स्वरूप मा करवा मा आवे छे एटले के धंदानों मालिक घरे थी रोकड अथवा कोईपन मिलकत धंदामा लगाड़े तेने मूरी तरीके उडखवमा आवे छे मूरी मा तमाम एवी वस्तों न समावे सचे जिम मालिक द्वारा अफ़ामा आवेल होए अने तेनू नाना मा मुल्ले आकी शकाए दाखला तरीके मालिक रुपिया दसजार रोकडा, रुपिया दसजार नू फर्नीचर, रुपिया पंदर हजार नू स्टोक लावी ने धंदो सरू करे छे आहिया मालिक नी मूरी रुपिया पिस्तालीस हजार गणा से फोर्थ पॉइंट उपाड ज्यारे मालिक द्वारा धंदानी मिलकतो एटले के रोकड अथवा मालनों अंगत हेतु माटे वप्रास करवामा आवे त्यारे तेने उपाड तरीके उडखवामा आवे छे एटले के ज्यारे मालेक धन्दानी अंदर घरे थी कईक नाखे तो तेने मूरी केवामा आवे छे अने एना थी बिल्गुल अपोजिट ज्यारे मालेक धन्दा माथी घर माटे कईक पल लेई जाए तो तेने उपाड केवामा आवे छे उपार ए मूरी घटाडों सुचुए छे जो के तेने मूरी माथी सीधी रिते बाद करवाना बदले उपार तरीके अलग दर्साववामा आवे छे फिफ्थ पॉइंट जवाबदारी धन्दा द्वारा उधार खरी दिल माल अथवा मिलकत के सेवा अंगेनी चुकवा पात्र रकम अथवा उच्छी ना लीधेला नाना परत करवा पात्र रकमने जवाबदारी केवामा आवे छे पात्र अधर रकम ंदर्सावे ग chinा जवाबदारी केवा आवे लो हे लाँ जवाबदारी ना बे भाग धाये छे संबंद ना धारे औने समय ना धारे संबंद ना धारे बे भाग छे आंत्रिक जवबदारी औने बाहे जवबदारी आंत्रिक जवबदारी मा पन बे भाग छे चालू जवबदारी औने बिन चालू जवबदारी बाहे जवाबदारी मा बन बे भाग छे, चालू जवाबदारी औने बिन चालू जवाबदारी 6 पॉइंट आंत्रिक जवाबदारी औने बाहे जवाबदारी हिसाबी पधती मा धन्दों औने मालिक एक अलग वेक्ती तरीके उड़खवा मा आवे छे धन्दाना मालिक द्वारा जयारे धन्दाने मूरी पूरी पाडवामा आवे छे त्यारे ते धन्दानी आंत्रिक जवाबदारी बने छे आ धन्दानी मालिक प्रतेनी जवाबदारी छे टूखमा धन्दाय मालिकने चुकवानी रकम ए धन्दानी आंत्रिक जवबदारी केवामा आवेच दाखला तरीके धन्दाना मालिके रुपिया बे लाग पच्चा सजार नी मूरी पूरी पाडेल छे आ, रुपिया 25,000 धन्दानी मालिक परतेनी जवबदारी छे आने आ धन्दानी आंतरिक जवबदारी छे धंदा द्वारा त्राहीत पक्षकार पासे थी उधार खरीदेल माल अथवा मिलकत अथवा सेवा अंगेनी चुकववा पात्र रकम अथवा उच्छी नाली देला नाना परत करवा पात्र रकम ने बहे जवाब दरी केवामा आवे छे दाखला तरीके रोहित भाई पासे थी रुपिया एसी हजार चार मास माटे उच्छी नाली धा रुपिया पांच हजार नी मोहन पासे थी साक्पर मालनी खरीदी महेश पासे थी रुपिया दस हजार नूफर नीचर साक्पर करी दियू रुपिया त्रोन हजार पगारना चु वर्ज के तेना थी उच्छा समेमा चुकवानी होए तेने चालू जवाबदारी गेहवामा आवेचे। बिन चालू जवाबदारी ने लांबा गाडानी जवाबदारी तरीके पन उडखवामा आवेचे। बिन चालू जवाबदारी मा बैंक लोन, डिबेंचर वगेरेनो समावेज करवामा आवेचे। तो एक तमारी पोतानी मालीकी नीचे एटले के तमारी मिलकत कही सकाएचे। अन्या शब्दों मां मिलकतो एटले आर्थिक साधनों जे मालीके धरन करेल छे अने तेमाथी भविस्ये मां धंदाने आर्थिक लाभो थवाना अपेक्षित होई। बीजी रिते, इवी रिते पन गई सकाएचे के मालेक जे वस्तू ने वेची ने रकम भी करी सकतो होई। तेने मिलकत केवा मां आवे छे। जे मिलकतो ना प्रकार वी से सुचित करेछे, मिलकतो मां बीन चालू मिलकतो, चालू मिलकतो औने अवास्त्रीक मिलकतो नों समावेश ठाये छे। नाइंथ पॉइंट बिन चालू मिलकतो जे मिलकतो नो समय गाड़ो एक वर्ष्थी वधरे समय नो हुआ तेवी मिलकतो ने बिन चालू मिलकतो कहवा मा आवे छे तेम ने लांबा गाड़ा नी मिलकत अथुआ स्थिर मिलकतो तरीके पन उडखवा मा आवे छे बिन चालू मिलकतो मा जमीन, मकान, प्लांट, यंत्रो, फर्नीचर, ट्रेडमार, कॉपिराइट, पेटन, पागड़ी, फ्रेंचाइजिस वगेरेनो समावेश करवा मा आवे छे बिन चालू मिलकतो ने पन बे भगो मा वर्गी गृत करी सकाए फर्स्ट द्रुष्य मिलकतो, सेकेंड अद्रुष्य मिलकतो टैंथ पॉइंट द्रुष्य मिलकतो जे मिलकतो भवतिक अस्तित्व धरावती होए, जोई सकाए औने स्परसी सकाए तेवी मिलकतो ने द्रुष्य मिलकतो कहवाए छे दुरुषे मिलकतो बिन चालू मिलकतो नो पेट्टा भाग छे दुरुषे मिलकतो मा जमीन, मकान, प्लांट, यंत्रो, फर्नीचर वगेरेनो समावेश करवा मा आवे छे 11th पॉइंट अदुरुषे मिलकतो अदुरुषे सब्द पोतेज आम मिलकतो नो अर्थ स्पस्ट करे छे जे मिलकतो भोतिक, अस्तित्व न धरावती होए जोई न सकाए और स्पर्शी न सकाए तेवी मिलकतो ने अदुरुषे मिलकतो कहवाए छे अद्रूसे मिलकतो पन बिन चालू मिलकतो नो पेट्टा भाग छे अद्रूसे मिलकतो मां ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, पेटन्ट, पाग्री वगेरेनो समावेश करवामा आवे छे 12.4 मिलकतो 12.4 मिलकतो नो पाग्री वगेरेनो समावेश करवामा आवे छे धन्दा के वेपार नी वस्तुओं ने माल तरीके ओडख्वमा आवे छे। दाखला तरीके कपडाना वेपारी माटे कापड माल केवाये छे। थर्टीन्थ पॉइंट प्रभाई मिलकतो। चालू मिलकतो ना पेट्टा प्रकार तरीके प्रभाई मिलकतो ओडख्वमा आवे छे। स्टोक सिवाई नी तमाम चालू मिलकतो ने प्रभाई मिलकत तरीके ओडख्वमा आवे छे। आ मिलकतोनु जडब थी एटले के टूका गाड़ामा रोकडमा रुपांतर ठाई सके छे। Next point is वास्थ्विक मिलकतो जे मिलकतोनो वास्थावमा मुल्ले हुए तेवी मिलकतोने वास्थ्विक मिलकतो केहवामा आवे छे। આ मिल्कतो ની બાજારકી મા તેટલે ઉપજ મૂલે હોય છે આ મिल्कतो નુ રોકણમાર ઉપાંતર કરી શકાય છે आ मिलकतों मां दुरुष्य अदुरुष्य चालू मिलकतों नो समावेश करवा मां आवे छे जे मिलकतों आ वेचान मां थी नाणानू उपार्जन थाई शके तेने वास्त्विक मिलकतों केवा मां आवे छे वास्त्विक मिलकतों नुँ वेचानकरी ने रोकड प्राप्त करी शकाये छे 15th point अवास्त्विक मिलकतो जे मिलकतो भोत्तिक स्वरूप धरावती ना होए उपज मुल्ले सुन्ने होए अने जे मिलकतों नुँ रोकड मार उपांतर न थाई शके तेवी मिलकतों ने अवास्त्विक मिलकतों कहवामा आवेचे आ एक बिन पुन्रावर्तित खर्च छे आ खर्चनों लाग एक करता वधू वर्सो सुधी मड़ेचे तेथी आ रकम ने अमुग वर्सों मांदी वाडवानी होवा थी मिलकत तरीके दर्शाववामा आवेचे आवास्त्विक मिलकतों माँ शेयर के डीबेंचर बहर बाड़वानो खर्च डीबेंचर वटाव प्राथमिक खर्च वगेरेंनो समावेश करवामा आवेचे अवास्त्विक मिलकतों ने प्रसारिद महसूली खडचा अथवा मुल्तवी राखेला महसूली खडचा तरीके पन उडखवामा आवेचे 16th point आवको धन्दा द्वारा करवामा आवेल विहवारोना परिना में जे नाना मड़े तेने आवक केवामा आवेचे आवकोने ते मडवाना सोरुबना आधारे वर्गीक्रुत करवामा आवेचे first नियमित आवको के महसूली आवको, second नियमित नव मरती आवको के मुली आवको अईया टेबल आपफामा आवेलू छे जे आवकोना प्रकार ने सुचित करे छे आवकोना प्रकार मा मूरी आवको अने महसूली आवको है छे 17th point मूरी आवको जे आवको धन्दाने नियमित रेते मर्दी न थी तेवी आवकोने नियमित न मर्दी आवको अथवा मूरी आवको क्यावामा आवे छे मूरी आवको मा धन्दानी जूनी मिलकतनु वेचान सेर मूरी, मेडवी, डिवेंचर बहर पाडवा वगेरे नो समावेस ठाये छे आ प्रकारनी आवको वारमवार उब्भी थती न थी एटले के एवी रितेपन मूरी आवकोनो अर्थ लखी सकाये छे के जे आवको धन्दाने वारमवार मर्दी न थी तेवी आवकोने नियमित नमर्दी आवको अथ्वा मूरी आवको केवाम आवेछ 18. महसूली आवको जे आवको धंदानी रोज बरोजनी प्रोर्तियों माथी नियमित रिते मडे छे तेवी आवकोने नियमित आवको अध्वा महसूली आवको केवामा आवे छे महसूरी आवकोमा धन्दा द्वारा थता वेचाननी आवक, कमिशननी आवक, डिविडननी आवक वगेरेनो समावेश थाए छे आ प्रकार्नी आवको वारमवार उब्भी थाए छे बीजी रिते कही जगाये छे के जे आवको धन्दाने वारमवार मर्दी होए तेवी आवकोने नियमित आवको अथवा मैसुली आवको केवामा आवे छे 19th point चुकवनियों धन्दा द्वारा करवामा आवेल विहवारोंना परिणा में जे नाणा चुकवामा आवे तेने जावक के चुकवनी केवामा आवे छे आ खर्चाओने ते चुकववना स्वरूपना आधारे वर्गी गृत करवामा आवे छे फर्स्ट नियमित जावको के मैसुली खर्चा, सेकेंड नियमित न चुकवाती जावको के मूरी खर्चा अईयां खर्चाओना प्रकार आप्पामा आवे ला छे खर्चाओना प्रकार मां मूरी खर्चा अने मैसुली खर्चानों समावेश ठाये छे 20th point मूरी खर्चा जे खर्चा धंदाने नियमित रिते करवा पड़ता न थी तेवा खर्चाओने नियमित न चुकवाती जावको अथ्वा मूरी खर्चा कैवामा आवे छे मूरी खर्चा मां मिलकदोनी खरीदी डिबेंजनना नाना परत करवा वगेरेनों समावेश करवामां आवे छे आ प्रकार ना खर्चा वारमवार थता न थी अईया बीजी रिते मूरी खर्चानों अर्थ कई सकाये छे कि जे खर्चाओ धंदाने वारमवार करवा पर्दा नथी, तेवा खर्चाओने नियमित न चुकवाती जावा को अथवा मूरी खर्चा केवामा आवेज़े 21st point महसूली खर्चा जे खर्चा धंदाने नियमित रिदे करवा परेचे, तेवा खर्चाओने नियमित जावा को अथवा महसूली खर्चा केवामा आवेज़े महसूली खर्चा मा पगार, मजूरी, टैलिफोन खर्च, जहर्यात खर्च वगेरेनों समावेज करवामा आवेज़े आ प्रकार्णा खर्चा वारमवार्थ अता होये छे एड़ले के बीजी रिते महसुली खर्चानों और्थ करी सकाये छे के जे खर्चा धंदाने वारमवार करवा पड़ता होय तेवा खर्चाओंने मियमी जावा को अध्वा महसुली खर्चा कहवामा आगे छे 22. प्रसारिद महसूली खर्चा जे करेल खर्चनों लाब धन्दाने एक करता वधु वर्च माटे मड़े तेवा खर्चने प्रसारिद महसूली खर्च केवामा आवे छे आ प्रकार्णा खर्चाओने अवास्त्विक मिलकत तरीके उडखवामा आवे छे 23. खर्च जे खर्चेल रकमलो लाब धन्दा ने जीते हिसाबी वर्च माँ मड़ वानों हौए तेने खर्च केवामा आवे छे हिसाबी वर्ष बार महिनानू होये छे आखर्चने महसुली खर्च केवामा आवे छे कारण के आवा खर्चा धंदाने वारंबार करवा पड़ता होये छे आमा तमाम महसुली खर्चावनों समावेस थाई जाये छे 24 उपज मालके सेवानू ग्रहकने अनुक्रमे वेचान करवामा अथवा पूरी पड़वामा आवे त्यारे धंदाने उपज सही गनाई उधार वेचान करवामा आवेल होये अने रकम मड़वानी बाकी होये तेने पौन उपज केवामा आवे छे उपज मां व्याज, भाडू, कमीशन, डिवीडन अने जेते वर्ष मां मढवानी बाकी आवाको वगेरेन समावेज करवामा आवे छे 25 नफो नियमित आवको मां थी नियमित जावको बात करता जे रगम मढ़े तेने महसुली नफो कहवामा आवे छे अने अनियमित आवको मां थी अनियमित जावको बात करता जे रगम मढ़े तेने मूरी नफो कहवामा आवे छे 26 नुक्षान अथवा खोट नियमित जावको मां थी नियमित आवको बात करता जे रगम मढ़े तेने महसुली नुक्षान अथवा महसुली खोट कहवामा आवे छे अने अनियमित जयावगो मा थी, अनियमित आवआकोँ बात गरता, जे रकम मड़े, तैने मुरी नुख्षान, अच्वाह मुरी खोड केवामा आवे छे मेहसुली नुख्षान अने मुरी नुख्षान तेमने फक्त नुख्षान पन कही शकाए छे नुक्षान ना अन्य प्रकारमा कोईपन प्रकारनी प्रूर्ती कर्यावगर पन नुक्षान उद्भवे छे तेनी पन हिसावी चोबडामा नौन्द करवामा आवे छे एटले के कोई पन प्रूर्दी करवामा ना आवे अने छताए नुक्षान थतू होए तो तैनी पन हिसावी चबडामा नौन्ध थोशे दाखला तरीके आग लागवा थी माल बड़ी गयो माल चोराई जाए रस्तामा अकस्माद मा नास्पामे वर्साद मा पलड़ी जाए वगेरे आ प्रकार्णा नुक्षान ना उधार नोच्छे कोई मिलकत ने अकस्माद थाए तो आ बनाव पन नुक्षान दनी के गणवा मा आवे छे कोई मिलकत नू चोपड़े कीमत करदा ओछी कीमते वेचान करवा थी जे रकम ओछी मड़े तैने पन नुक्षान कहवाए छे आ नुक्षान मूरी नुक्षान कहवाए छे नफो औने लाब समानार्थी सब्दो तरीके प्रचलिक छे जैनू मतलब थाये छे जैने नफो केवामा आवे छे तेने लाब पन कही शकाये छे 28 खरीदी धन्दामा घणी वस्तूओ आने सेवाओ खरीदवामा आवती होये छे आ तमाम खरीदियो धन्दानी खरीदी तरीके उडखवामा आवती नथी याद राख जो स््ट्टूरेंट्स जे बधी खरीदीयों करवं हमां आवे चे, ये बधी खरीदीयोंने धंदानी खरीदी तरीके उडखवं मां आवती न थी, आ धंदाना खर्चाओ तरीके उडखाए चे वेपारी जे वस्तूनों वेपार गरतों होए अने ते माल खरीदे तेने हिसाबी पधिती मां खरीदी केवामा आवे छे दागला तरीके कापड ना वेपारी द्वारा स्टेशनरी खरीदवामा आवे ते स्टेशनरी खर्च छे पन ते कापड खरीदे तो कापड तेना माटे खरीदी अथवा खरीद गनवामा आवेचे आ खरीदी रोकड अथवा उधार सोरूपे होई सके 29 वेचान धंदामा विविद प्रकार्नी आवको मरती होये छे आ तमाम आवाको वेचान तरीके ध्यान मा लेवामा उती न थी वेपारी जे वस्तूनों वेपार करतो होए अने ते मालनों वेचान करे तेने हिसाबी पधिती मां वेचान कहवामा आवे छे 30. मालनों स्टॉक वेपारी द्वारा वेपार करवाना हे तूसर जे माल खरीदवामा आवेल होए अने ते माथी वेचान करे पछी जे माल वदेल होए तेने स्टॉक कैवामा आवे छे दागला तरीके एक वेपारी ये रुपिया 80,000 नो माल खरीदव होए अने ते माथी रुपिया 40,000 ना मालनों रुपिया 60,000 मा वेचान करे तो स्टॉक रुपिया 40,000 मर्षे एटले के 80,000 मा थी 40,000 नो माल वेचान करवामा आवे छे तो हैसी यज़ार माथी 40,000 रुपिया बाद करी शु तो 40,000 मर्षे जेने स्टॉक कैवामा आव छे हिसाबी वर्षना अन्ते रुपिया 40,000 आखर स्टॉक तरीके गणा से अने विजा वर्षनी सरुद मा ते रुपिया 40,000 नो सरुदनो स्टॉक गणा से आखर स्टोक चालू मिलकत गणाये छे 31. देवादारो वेपारी द्वारा पोताना ग्रहागों ने उधार एटले के साख पर मालनू वेचान करवामा आवे त्यारे ग्रहागों ने देवादारो तरीके उडखवामा आवे छे ग्रहाग ने चेटला रुपियामा मालनू उधार वेचान करेल होए तेटली रकमनो ते धन्दानो देवादार बने छे देवादारों ने चालू मिलकत गणाये आवे छे 32. लेनी हुंडी लेनी हुंडी एक लेखित दस्तावे छे जेमा बे पक्षकारो होए छे हुंडी लखनार अने हुंडी स्वीकार नात जेमा हुंडी लखनार भविस्येनी निर्धारित तारी के चोक्कस रकम मेडवानो अधिकार धारन करे छे इटले तेनू लेनू बने छे हुंडी लखनार माटे हुंडी लेनी हुंडी गणाये छे आ लेखित दस्तावीज मा हुंडी स्वीकार नार निर्धारित समे निर्धारित रकम हुंडी लखनार ने चुकव से त्यानी लेखित जवाबदारी स्वीकारे छे लेनी हुंडी मां हुंडी लखनार ने पाक्या तारीखे हुंडी मां लखेल रकम हुंडी स्विकार नार चुकवे छे सामन्ने रिते लेनी हुंडी देवादारों माथी उद्भवे छे 33 लेनूर वेपारी द्वारा धन्दाना वेवारोना कारने अन्ने वेक्ति के वेक्तियों पासे थी कोई रकम भविस्थेमा मेडवानी बाकी होए तेने लेना तारीके उड़थवामा आवें छे लेना मा देवादारो लेनी हुंडी मडवानू बाकी कमीशन मडवानू बाकी भाडू मडवानू बाकी व्याज अगाउधी चुक्वेल खर्चाओ वगेरेनो समावेस करवामा आवे छे आ तमाम प्रकारना लेना चालू मिलकत गणाए छे लेना लामबा गाडाना पन हुए छे जेमा लोन धीरान वगेरेनो समावेस हाए छे 34 लेनदारो जेम वेपारी उधार मालनू वेचान करे छे तेम उधार मालनी खरीदी पन करे छे જે વેકટી પાસેતી ઉધાર માલ ખરીદવા માવે તે વેકટી ધંદાનો લેણદાર બને છે वेपारी पासेती जितला रुपियाना मालनी उधार खरीदी करेल होए तेटली रगम माटेते वेक्ती धन्दानों लेणदार बने छे लेणदारोंने चालू जबबदारी तरीके गनुवामा आवे छे 35 देवी हुन्डी देवी हुन्डी एक लेखित दस्तावेच छे जैमा बेबक्षकारों होए छे हुन्डी लखनार आने हुन्डी स्वीकार नार जैमा हुन्डी स्वीकार नार भविस्येनी निर्धारीत तरीके चोककस रगम चुकवानी जबाबदारी स्वीकार है छे એટલે તેનુ દેવૂ બને છે હુંદી સ્વીકારનાર માટે હુંદી દેવી હુંદી ગણાય છે आ लेखित दस्तावेज मां हुंडी स्वीकारनार निर्धारीद समय निर्धारीद रखम हुंडी लखनारने चुकव से तैनी लेखित जवबदारी स्वीकारे छे देवी हुंडी मां हुंडी स्विकारनार पाक्या तारीखे हुंडी मां लखेल रखम हुंडी लखनारने चुकवी आपे छे। सामन्ने रिते देवी हुंडी लेनदारों माथी उद्भवे छे। 36. देवु वेपारी द्वारा धन्दाना वेवारोना कारने अन्ने वेक्ति के वेक्तियोंने कोई रकम भविस्षे मां चुकवानी हुए तेने देवा तरीके उडखवामां आवे छे। देवामा लेनदारों देवी हुंडी चुकवानों बाकी पगार चुकवानी बाकी मजूरी चुकवानों बाकी खर्च गउथी मडे लावको बगेरेनों समावेश करवामां आवे छे। आ तमाम प्रगार्ना देवा चालू जबबदारी गणाये छे। 37 परतर कोई पन वस्तु तैयार करवा माटे अध्वा सेवा पूरी बढ़वा माटे जे पन खर्चाओनों समावेश करवामा आवे छे। ते खर्चाओना सर्वाडाने परतर केवामा आवे छे। अईया पन परतर करवा माटे अथ्वा पूरी बढ़वा माटे अध्वा पूरी बढ़वा माटे के जे पन वस्तु ने तयार करवा माटे ह। तेना माटे जेते कुल खर्च थेयो होए तेने पड़तर केवामा आवे छे पड़तर मा सामानने रिते मालनी पड़तर, मजूरी पड़तर अन्य पड़तरों नो समावेज करवामा आवे छे 38 वाउचर वाउचर ये धंदाकी वेवार नो लेखित पुरावो छे वाउचर ना अधारे वेवार नो प्रकार नक्ती थाए छे वाउचर इटले के जैरे तमे खरीदी गरवा माटे जाओ छो त्यारे सामे वाड़ो जेते रिस्रिप्ट आपे तेने वाउचर केवा मावे छे जारे तमें बैंग माँ पईसा भरो छो औने रिस्रिप्ट भरो छो अने अड़ो भाग बैंग ने आपीदो छो अने अड़ो भाग कोते राखीलो छो तेने पन वाउचर केवा मावे छे रोकड़नों वेवार, साकपरनों वेवार, खरीदीनों वेवार, वेचाननों वेवार, बैंक साथेनों वेवार, खर्चनों वेवार, आवगनों वेवार, मिलकदनों वेवार, देवानों वेवार वगेरे प्रकारों वाउचनना अधारे नक्की थाये छे व्यवार नो प्रकार नक्की थया पची, खाताना नियमों न अधारे, व्यवार नी धन्दाना एक्जाबी चौबडे नौन करवामा आवे छे 39, वटाव, स्टुडेंट्स, वटाव एटले के डिसकाउंट, विसे तमें जानता हसो वटाव सब्द मालना खरीद वेचान माथी उद्भवे छे, वटाव 11 मड़े छे, ज्यारे तमें खरीदी अथवा वेचान करो छो इटले के वटाव 11 मड़े छे, ज्यारे तमें खरीदी करता हो छो, अने वटाव क्यारे आपता हो छो, ज्यारे तमें वेचान करो छो खरीद के वेचान्नी रकम माथी सर्तोना आधीन अमुग रकम बाद करवामा आवे औने चोखी रकम चुकवामा आवे छे जे रकम खुल रकम माथी बाद करवामा आवे छे तेने वटाव केवामा आवे छे बीजी रिदे कईए तो खरीद वेचाननी कुल रकम माधी जेटली रकम उच्छी चुकवामा आवे के मड़े तेने वटाव केवामा आवे छे वटावना मुख्यत्वे बे प्रकार छे वेपारी वटाव अने रोकड़ वटाव फर्स्ट पॉइंट और वेपारी वटाव वेपारी द्वारा वेचानना समय कुल कीमत माधी अमुक टका अथ्वार रकम बाद करी अप्फवामा आवे तेने वेपारी वटाव केवामा आवे छे वेपारी वटाव अंगेनी नोद करवामा आवती नथी दाखला तरीके रुपिया दस हजार नो माल दस्टका वेपारी वटावे वेचेव होय तो कुल कीमत रुपिया दस हजार माधी दस्टका बाद करी ने दस्टका एडले के एक हजार बाद करी ने रुपिया नव हजा 9 धंदाना चोबडामा दर्शावीशू। 2. रुकडवटाव वेचान करेल मालनी रकम जड़ब थी परत मड़े ते हेतु थी ग्राकोने आकर्स्वा माटे मडवा पात रकम माथी जे रकम कापी आपवामा आवे तेने रुकडवटाव केवामा आवे छे। रुकडवटावनी चोबडे नौन करवामा आवे छे। वेपारी वटाव बाद करिया पछी रुकडवटाव गनवामा आवे छे। विद्यार्दियों याद राग जो वेपारी वटाव बाद करिया पछी जे रकम मडशे तेनी उपर रोकड वटाव गनवामा आउचे दाखला तरीके रुपिया 10,000 नो माल दस्टका वेपारी वटावे अने रुपिया 500 ना रोकड वटावे वेचियो तो आ परिस्थिती मां 8,500 रकम चुकववामा आउचे 10,000 मादी पहला 1,000 बाद करिशे तो 9,000 मडशे अने 9,000 मादी 500 रुपिया रोकड वटावना बाद करिशे अने 8,500 रुपिया जे मडशे तेने चुकववामा आउचे एटले के 10,000 मादी पहला वेपारी वटाव बाद करिवामा आउचे एटले के 1,000 अने जे रकम मडशे 9,000 ते मादी रोकड वटाव बाद करिवामा आउचे इटले के 500 रुपिया, 9,000 मा दी 500 रुपिया बाद करशो, जे रकम मडशे, इटले के रुपिया 8,500 नी चौपड़ामा नौध करवामा आउचे अने साथे साथे रोकड़ वटाव नी पन नौध थसे 40th मडेल वटाव, आपेल वटाव आपेल वटाव ए रोकड़ वटाव हुये छे आपेल वटाव नी चौपड़े नौध करवामा आवे छे मडेल वटाव आवक छे औने उपज तरीके गणाए छे आपेल वटाव खर्च गणाए छे મડેલ्્ વડઓ ની ચર્જા કરીએ અળેલ્ વૡ્ વૡાઓ વેપારી દ઼ારા માલ ખરીદવામાા આવે वटावनी जड़्जा गरिये और मडेल वटाव वेपारी द्वारा माल खरीदवामा आवे और वेपारी चुकववा बात रकम उच्छी चुकववानी होए तो जिट्ली रकम उच्छी चुकववामा आवेल होए तेने मडेल वटाव केवामा आवे छे आ धंदानी आवग छ ते उपज गणाए छे, ब, आपेल वटाओ, वेपारी द्वारा माल वेचवामा आवेल होय, अने वेपारी ने मणवा बात्र रकम उच्छी मणवानी होय, तो जिटली रकम उच्छी मणवा बात्र होय, तेने आपेल वटाओ केवामा आवे छे, आ धन्दानों खर्च 41, घसारो धन्दानों बिन रोकर खर्च केवाए छे, दाखला तरीके, तमें एक मोबाईल सौफ मा जाओ छो, अने एक मोबाईल तमने गमे छे, अने एक मोबाईल तमें रूपिया 40,000 मा खरीदी लेता हो छो, अने त्यार पची जाने तमें घरे आओ छो, अने 4-5 दिवस सही जाए अने तमने खबर पड़े छे, कि तमने एक मोबाईल वापड़ता नहीं फावे, अने तमें एने परत करवा माटे, 4-5 दिवस पची, तमें परत करवा माटे दुकांदार पासे जाओ छो, अने दुकांदार केछे, कि तमने पूरा पैसा नहीं मड़े, तमने हूं 35,000 जयरे धन्दाद्वारा उधार माल वेचान करवा मावे, त्यारे जयने उधार माल वेचेल होए, ते धन्दादनो देवदार गराये छे, तैनी पासे थी वेचानी कीमत वसूल करवानी होए छे, घणी वकत धन्दानो देवादार धन्दानी पूरे पूरी रकम पोतानी नबडी आर्थिक स्थितीना कारने चुक्वी सकतो नथी धन्दा द्वारा निर्धारित प्रियातनों कर्या पछी पूल रकम माथी जेकली रकम वसूल नो थई सके तेम होए तेने घालखात केवाए छे घालखात धन्दानों खर्च नथी पॉर्ण नुक्षान छे विध्यारदी मित्रों धारों के तमारों मित्र तमारी पासे थी 5000 रुपिया उच्छीने लही जाये छे अने जारे तेने वाइदो कर्यों होए छे ते दिवसे ते तमने 5000 माथी फरक्त 4500 रुपिया परातापे छे अने बाकी ना 500 रुपिया माटे ते कैछे कि हवे भूली जजे तने बाकी ना पईशा मड़ से नहीं तो जे रकम आपनने भूलवानी होए छे 500 रुपिया ते आपड़ा माटे घाल खाद छे 43 सद्धर जे वेक्ती पोतानी नाना किये जवबदारी के देवा नियमित पने चुकवतो होए जैनी मिलकतो तेनी जवबदारी करता वधारे होए ते वेक्ती ने हिसाबी बधिती नी भासा मां सद्धर वेक्ती कहवाए छे 44 नादार जे वेक्ती पोतानी नाना किये जवबदारी इटले के देवा नियमित पने चुकवतों ना होए इटले के सक्षम ना होए जैनी मिलगतो तेनी जवाबदारी करता उच्छी होए, ते वेक्ती ने जावी बधितीनी भासामा नादार वेक्ती कहवाएच। पण ज्यां सुधी अदालत द्वारा वेक्तीने नादार जहेर करवामा न आवे, त्यां सुधी वेक्तीने नादार कई शकाए नहीं। नहीं तर बद्धा वेक्तियों जेमने उच्छीने नाना लिधा होए तेओ बद्धा पोतानी जादने नादार केशे के मारी पासे पैसा छेज नहीं तो हुँ आपीस नहीं इटले के सव प्रधम अदालत द्वारा नक्की करूँ बड़े छे के ये वेक्ति नादार छे के नह उधार अने जमा हिसाबी बद्धितीना पायाना बे सब्दो छे द्वीनोदी नामा बद्धितीमा दरेग वेवारनी बेवडी असर आप्पा मा आवे छे उधार अने जमा उधार जमा नी साच्ची अने खरी समझूती हिसाबी बद्धितीनी साच्ची अने खरी समझूती हिसाबी पधिती मां बे बाजुओनों प्योग करवा मां आवे छे डाबी बाजुने हिसाबी पधिती मां उधार बाजु तरीके उडखवा मां आवे छे जम्नी बाजुने हिसाबी पधिती मां जमा बाजु तरीके उडखवा मां आवे छे हिसाबों मा कोई खातु जमा करू एटले खातानी जमा बाजुए एटले के जम्री बाजुए हिसाबी नौन लख्वी 46 खातु घंदानी अमुक वस्तुओं के वेक्तियों अंगेना वेवारो वारमवार्थता होये छे आ वेवारो उधार असर धरावदा उधार बाजुणा होई सके जमा असर धरावदा जमा बाजुणा होई सके जेते वस्तु के वैक्तिने लगता तमाम वियवारों हिसावी चौबडा मा एकस थाने नो धाये अने वियवारों नो साराण जानी शकाये तेने खादू केवा मा आवे छे धाकला दरी के परेश भाई धन्दाना ग्रहक छे तेमने उधार वेचान करवा मा आवे छे, धारों के वर्ष मां 40 वखत उधार वेचान करवा मा आवे छे, अने तेमना द्वारा हिसाबी पतावट पन 40 वखत करवा मा आवे छे, आम परेश भाई साथेना वर्ष मां जुदी जुदी तारीखे 40 बुणिया बे बराबर 80 वेव परेज भाई नू खादू केवामा आवे छे। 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 इटले विध्यार्थी मित्रों ध्यान थी आ वीडियो ने आखु जोजों केजे थी तमने बराबर रिते आने सचोट रिते खबर पड़ी सके ठेंक यू जोवा बजल आभार